स्वागत है आपका दीपक जी नमस्कार जैहिन स्वागत दीपक जी का स्वागत दीपक साब मेरी बात खुब और से सुना कि बहुत ऑपरेशन हो जाते हैं नाक के और बोल दिया जाता है हड़ी बढ़ गई यह हो गया वो हो गया लेकिन मेरा जो अपना अनुभाव है कभी भी किसी की नाक की हड़ी गोश्ट नहीं बढ़ता है और होता क्या है कि हमारे नाक में ग्लैंड्स हैं तो जब हमें नजली खांसी पलगम यह सदी का असर होता है तो हमारी नाग में वो ग्लेंट्स फूल जाते हैं ताके सर्दी का असर से हफाज़त कर सके आपकी उसमें नाग बंद हो जाती है जब बार बार नाग बंद होती है तो ये बुलते हैं कि कोछ बढ़ गया अट्डी बढ़ गई ऐसा होता मैंनам आज तक नहीं देखा तो इसका इलाज के लिए हमें अपने सर्दी का इलाज करना होता है सर्दी, खांसी, बल गम्ची के जिनें आती हैं उसमें रोग पिती、 रोदक शक्ती कम होती है तो रोग पिती、 रोदक शक्ती बढ़ा लें खटी चीज़े खाना बंद कर दे एक नुस्खा जो अभी कावेरी जी बता रही थी उनके बच्चे को था वो नुस्खा आप ले सकते हैं उन्होंने माजून आरकेर के लाया और वो बच्चा अब की बार जो बरसाद में भीगा तो उसकी पसली भी नहीं चली और उसको चीके खासी बलगम ये सब बीमारी उसी से जा सकती है वो एक मुझणब नुस्खा है और उसमें जो मैं घरेली नुस्खा बताता हूं वो ये है कि सपिस्तान उन्नाब अलसी तीन चीज़े सौसो ग्राम खरीदें उन्ना आपकी गुट्ली निकालकर फैक दें और तीस ग्राम पीपले इसमें मिलाकर आप पाॉडर बनाएं और ये एक चम्मस सुबा एक चम्मस शाम खाएं और भगवान से मदद मांगें गरम पाने इस्तमाल करें खटी चीज़ों से परेस करें दूद तक ना पीएं दूद भी ऐसे मरीज को नुकसान देता है और ये पाच्छे महीने निसका कहने से आपको फाइदा भगवान दे सकता है